क्रिप्टो बाजार की सबसे खूबसूरत बात यह है दोस्तों कि जितनी जल्दी लोग चाँद पर पहुँच जाते हैं उतनी ही जल्दी हिम्मत भी हार देते हैं। यहाँ पर मैं तीन ऐसे बड़े कैटलिस्ट की बात करूँगा जो हमें फिलहाल बिटकॉइन इस साल एक लाख डॉलर, दो लाख डॉलर जाने की बात असंभव सी लगती है, या ये कहें कि शॉर्ट टर्म में बिटकॉइन शायद चौहत्तर हजार भी जाएगा कि नहीं, इस बात के बारे में भी लोग ज़्यादा अपेक्षा नहीं कर रहे हैं। ये तीन कैटलिस्ट बिटकॉइन के प्राइस को एक दोबारा से गगनचुंबी इमारत की तरह ऊपर लेके जा सकते हैं। आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आप उन चीज़ों के बारे में जानें जिसके बारे में कोई बात नहीं कर रहा है, and those things can be bring big pumps in crypto markets. मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है। यदि ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों से शेयर कीजिएगा, क्योंकि लाइक जो मैंने पहले कहा कि इस इन तथ्यों के बारे में कोई भी बात नहीं कर रहा है। पहले सिंपल तथ्य जो सबको पता है, बट फिर भी मैं बताना चाहूंगा। अभी हाल फिलहाल में जेरोम पॉवेल को टेस्टिफाई होने के दौरान उन्होंने काफी बड़ी होप बताई कि रेट कट जो है उनकी गुंजाइशें दोबारा से बनने लगी हैं। उन्होंने कहा है कि हम दो परसेंट रेट, इंटरेस्ट रेट के सफ़र में काफ़ी ज़्यादा तरक्की कर चुके हैं, और जो करीब एक महीने पहले पूरी मार्केट ने गिव अप कर दिया था कि इस साल यूएस की इंटरेस्ट रेट में मात्र एक रेट कट होगा, मेरे विचार से अगले एक दो महीने में फिर से लोग दो या तीन रेट कट्स की गुंजाइश करने लगेंगे, खासकर अगर पहला रेट कट सितंबर में आ जाता है तो। फेडरन, फेड के चेयरमैन पॉवेल ने कहा है कि इंटरेस्ट रेट कट्स नज़दीक हैं और शायद इसी कारण से पिछले 48 घंटे में क्रिप्टो करेंसीज भी अपने जो पाताल लोक से बाहर निकलकर ठीक ठाक परफॉर्म करने लगी हैं। तो this is first hope, इसको मैं होप कहूंगा, यहां पर फैक्ट नहीं है। जो फैक्ट्स हैं जिसके बारे में ज़्यादा लोग चर्चा नहीं कर रहे हैं वो मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूंगा। खासकर यूरोपियन सेंट्रल बैंक ने ऑलरेडी एक रेट कट कर दिया है और उसके बाद और रेट कट्स प्लेज कर दिए हैं। वहां पर इन्फ्लेशन बढ़ रही है, जैसे कि मैंने महीनों पहले, सालों पहले प्रेडिक्ट किया था कि ये दुनिया, ये दौर जो है ये स्टैगफ्लेशन का है, परमानेंट इन्फ्लेशन का है और रेट लंबे समय तक आप जो है हाई नहीं रख सकते हो। अच्छा, बीच में एक अल्प विराम देंगे क्योंकि बहुत सारे लोग मुझसे पूछते रहते हैं कि कुछ अच्छी डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस बताओ। यहाँ पर हमारे इस सेक्शन के स्पॉन्सर यानी कि Margex के बारे में बात करना चाहूँगा। Margex जो कि केवाईसी लेस सेंट्रलाइज एक्सचेंज है, ये कॉइन डीसीएक्स की तरह ही, बट इस पे केवाईसी करने की आपको जरूरत नहीं रहती है। अच्छा, मैं आपको इसलिए जिक्र कर रहा हूँ क्योंकि अब से लेकर 15 जुलाई तक या 12 जुलाई जो भी डेट है, चौदह जुलाई, आप जो भी ट्रेड करेंगे Margex जो है वो फाइव थाउजेंड डॉलर्स तक जो है लोगों को airdrop दे रहा है। airdrop किसके देंगे? जो ये hamster H M S T R coin है, आपने सुना होगा, ये टेलीग्राम का एक गेमिंग कॉइन है। मैं सख्त कहूंगा बिल्कुल मत खरीदना अगर अपना पैसा बर्बाद करना चाहते हो तो। तो बट अगर आपको airdrop में मिल रहा है तो खासकर जो चीज़ें airdrop में मिलती हैं वो तो पंप एंड डंप ही होती है ना। यहाँ आपने खरीदी, यहाँ जो है लोगों ने बेची और यहाँ पर उसका प्राइस डंप हो जाता है। बट चार घंटे और ग्यारह मिनट के दौरान अगर आप Margex के ऊपर ट्रेड करते हो तो जितना बड़ा ट्रेड होगा, अगर आपका बहुत बड़ा ट्रेड होगा तो आपको पांच हज़ार डॉलर मिल सकते हैं। ट्रेड के अनुसार सब विजेता होंगे। तो यदि आपका Margex पे अकाउंट नहीं है और अगर आप के वाई सी लेस सेंट्रलाइज एक्सचेंज पर अकाउंट बनाना चाहते हैं तो मैंने एक लिंक नीचे रख छोड़ा है। फिर से ये स्पॉन्सरशिप सेक्शन है तो इसको आप स्किप भी कर सकते हैं। हम पते की बात पर चलते हैं। सबसे बड़ी बात जिसके बारे में कोई बात नहीं कर रहा है, <clears throat> इस महीने एफ टी एक्स के क्रेडिटर्स को 16 बिलियन डॉलर का कैश पे आउट होने वाला है दोस्तों, 16 बिलियन डॉलर। इसके सामने जो हाल फिलहाल में जर्मनी की गवर्नमेंट ने एक दो बिलियन डॉलर के जो बिटकॉइन बेचे हैं या Margex ने जो दो तीन बिलियन डॉलर के बेचे हैं, वो बौने दिखाई देते हैं। मैं आपको बल्कि कॉन्टेक्स्ट के लिए ये भी बताना चाहूँगा कि 16 डॉलर कितने होते हैं और ये कैश पे आउट क्यों इतना ज़्यादा मायने रखता है। मैंने इस वीडियो को बनाने से पहले गूगल किया, जनवरी से लेकर अब तक सभी बिटकॉइन के स्पॉट ईटीएफ्स ने सब मिलाकर नेट इनफ्लो सिर्फ 12 बिलियन डॉलर के लेके आए हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि एफ टी एक्स के जितने क्रेडिटर्स को कैश मिलेगा वो उससे बिटकॉइन ही खरीदने वाले हैं, बट आपको याद रखें ये रिटेलर्स नहीं है, these are creditors, ये वो देनदार हैं जिन्होंने उनमें इन्वेस्ट किया था, इनमें बड़े-बड़े क्रिप्टो इन्वेस्टमेंट फंड्स हैं। These people, these companies are pro crypto और ये फंड्स काम क्रिप्टो के अलावा कुछ नहीं करते हैं। मैं आपको इतना कहना चाहूँगा, अगर ये 16 बिलियन डॉलर का आधा या एक चौथाई या एक बटा दस यानी कि 1.6 बिलियन डॉलर भी अगर क्रिप्टो करेंसीज में इन्वेस्ट हो जाता है दोस्तों, I feel कि हम इस महीने या अगले 30 या 45 दिनों में 10 अगस्त या 20 अगस्त तक हम शायद बिटकॉइन को चौहत्तर हजार जाता हुआ देख सकते हैं। This is this obviously a big if. Second major catalyst जो है दोस्तों वो है इथीरियम का ईटीएफ। वंस अगेन अगर बिटकॉइन का ईटीएफ 12 बिलियन डॉलर अट्रैक्ट कर सकता है कुछ ही समय में, तो इथीरियम का ईटीएफ करीब एक दो बिलियन डॉलर तो अट्रैक्ट करेगा। यस, मैंने हमेशा से कहा है इथीरियम के ईटीएफ से जुड़ा हुआ एक सस्पेंस ये भी है कि ग्रे स्केल की इथीरियम ट्रस्ट कितनी बिकवाली करेगी, जैसे ग्रे स्केल बिटकॉइन ट्रस्ट ने किया था। बट मैंने हमेशा से कहा है कि ईटीएफ्स को शॉर्ट टर्म में ओवर एस्टिमेट मत करो और लॉन्ग टर्म में अंडर एस्टिमेट मत करो। यस, ग्रे स्केल के पास बहुत सारा ईटीएफ पड़ा है, 15 बिलियन डॉलर से ऊपर के इथीरियम पड़े हैं, माफ कीजिएगा, बट उसके आगे का जो सफर है, क्यों बिटकॉइन 1-2 लाख और इथीरियम शायद पाँच छः हज़ार डॉलर जाने की क्षमता रखता है, क्योंकि ईटीएफ बहुत सारा पैसा over the period of time लाने वाले हैं। तीसरी बात जो कि थोड़ी सी नेगेटिव है, but again I should mention that कि हमारे जो क्वार्टर थ्री है और क्वार्टर फोर को अगर आप ध्यान से देखें तो क्वार्टर फोर में एवरेज रिटर्न जो है वो 88% रहे हैं आज तक के, और क्वार्टर थ्री में 5%। मीडियन रिटर्न क्वार्टर थ्री में नेगेटिव रहे हैं, बट इवन मीडियन रिटर्न जो मोस्ट कॉमन डिनोमिनेटर है वो छप्पन परसेंट क्वार्टर फोर में रहा है। तो मेरे विचार से क्वार्टर थ्री के डिप्स को खरीदना और क्वार्टर फोर में प्रॉफिट बुक करना तीन महीने के अंतराल के दौरान इससे बढ़िया इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी शॉर्ट टर्म में नहीं हो सकती है, राइट। अब आगे बात करते हैं कि यूएस की प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के लिए। यूएस में जो हमारा विक्स है, वॉलेटिलिटी इंडेक्स, वो 25% तक हाई रहता है जुलाई से नवंबर के बीच में। इलेक्शन ईयर्स में मार्केट काफ़ी ज़्यादा पंप करती है और इलेक्शन ईयर के दो तीन महीने पहले, इलेक्शन से दो तीन महीने पहले यानी जुलाई से नवंबर में अक्सर तीन से पाँच percent S and P five hundred dump होता है। बट इलेक्शन के बाद S and P five hundred साढ़े नौ परसेंट एवरेज रैली करता है। सो अगेन शॉर्ट टर्म में खरीद के S and P five hundred के डंप्स को, क्वार्टर थ्री के डंप्स को यूज करके इलेक्शन के बाद बेचना I think is a greatest strategy. सारी चीजें इस तरफ आपको इशारा कर रही है कि आपको जुलाई अगस्त सितंबर के क्वार्टर में अच्छी खासी डिप बाइंग करनी चाहिए, because इससे ज़्यादा कम समय में आपको अच्छा रिटर्न नहीं मिलेगा। और खासकर तब मैंने अभी दो घंटे पहले एक वीडियो डाली थी जिसमें मैंने कहा था जर्मन गवर्नमेंट के पास 1.4 बिलियन के बिटकॉइन पड़े हैं। अब पता चला है कि उनके पास सिर्फ सात सौ छियासठ मिलियन। हमारी आंखों के सामने जर्मन की गवर्नमेंट का एटलीस्ट एक नेगेटिव वेल का बिटकॉइन का टोकरा जो है वो खत्म होता जा रहा है। यस, यूएस के पास भी बहुत सारे बिटकॉइन है, यस चाइना के पास भी बहुत सारे बिटकॉइन है, रशिया के पास, और ये लोग कभी भी मार्केट पार्टी में जो है खलल डाल सकते हैं। माउंट गॉक्स के पास ऑलरेडी आठ बिलियन डॉलर के करीब के बिटकॉइन है, they are also selling slowly. एक सौ तीस, एक लाख तीस हजार बिटकॉइन इनके पास हैं। These risk factors will always be there, but मेरे को लगता है कि शॉर्ट टर्म में बॉटम आ चुका है, शॉर्ट टर्म में बाइंग का समय आ चुका है, शॉर्ट टर्म में नब्बे दिनों के अंदर अंदर अच्छा पैसा बनाने का समय आ चुका है। Now let's some let's run some numbers guys. ये मैं आपको ऑलरेडी शेयर कर चुका हूं <coughs> कि यदि, यदि माउंट गॉक्स के जो नब्बे दिनों में नाइन्टी फाइव थाउजेंड जो बिटकॉइन वो देने वाले हैं, अगले नब्बे दिनों में सिर्फ नाइन्टी फाइव थाउजेंड बिटकॉइन वो देंगे, उसमें से बीस परसेंट जो है क्रेडिट फंड्स को जाएंगे, ये नहीं बेचेंगे। सिर्फ सिक्सटी फाइव थाउजेंड बिटकॉइन जो है वो इंडिविजुअल्स को जाएंगे, और उसमें से अगर तीस परसेंट भी बेचते हैं तो बिटकॉइन के प्राइस को सिर्फ दस परसेंट का आघात होगा, जो मेरे विचार से वो already buy the rumour sell the news या sell the rumour buy the news कर चुका है। रूमर रूमर में मार्केट ने ओवर रिएक्ट कर दिया है, बिटकॉइन टैंक हो चुका है, and I think Mount Gox शायद अब और ज्यादा बिटकॉइन के प्राइस को प्रहार नहीं कर पाएगा। यस, हर बार की तरह हमें छलाया जाएगा, बट मैं टेक्निकल्स पे ट्रस्ट करता हूं, और जब से crypto fear and greed index extreme fear को छूकर वापस आ चुका है, I think it is over. And यहां पर मैं अपने ट्रेड डिसीजंस इसको भी देखकर लूंगा। As soon as crypto fear and greed index goes back again thirty plus, यहां पर आप देखेंगे बिल्कुल सीधी वर्टिकल रेखा में नीचे गिरा है, and it's very close to a all time bull market low. तो आशा करूंगा वीडियो आपको पसंद आई हो। गिव अवे शनिवार को हम आपको पचास डॉलर देते हैं, अगर आप जीतना चाहते हैं तो आपको एक सरल से सवाल का जवाब देना है और अपना यूएसडीटी एड्रेस लिखना है। आज का सवाल जो है वो है, इस समय वीडियो बनाने के समय तक जर्मन की गवर्नमेंट के पास कितने अमाउंट के बिटकॉइन बचे हैं, टाइप कीजिए, और यदि वीडियो में आके कोई प्रश्न पूछे तो उसके प्रश्नों का उत्तर दीजिए। गिव अवे के लिए एक और रिक्वायरमेंट है, आपको क्रिप्टो मिलियनेयर रोहित शर्मा हमारे दूसरे यूट्यूब चैनल को जाकर सब्सक्राइब करना है और वहां पर जो पेट्रियन की फ्री मेंबरशिप है उसको ज्वाइन करना है। तब तक अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद, जय हिंद।